Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए आज बनाते हैं फैब्रिक necklace. तो ये सारे मटेरियल्स चाहिए। ये है कॉटन फैब्रिक और ये एक और एक फैब्रिक और ये है बकरम और ये फैब्रिक ग्लू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग को दो सर्कुलर पीसेस कट करना है, दो ऊपर पार्ट के लिए और दो नीचे पार्ट के लिए। तो ये दो पार्ट को ऐसे ही ग्लू लगा के हम लोग को पेस्ट करना है। उसके बाद पिंक फैब्रिक का ऐसे ही सर्कल में कट करके फिर उसको भी हम लोग पेस्ट करेंगे। देखिए ऐसे करके उसको उल्टा साइड कर लीजिए तो पीछे साइड अच्छा से पेस्ट हो गया फैब्रिक। अभी ऊपर ये साइड में हम लोग को क्या करना है, ऐसे ही स्टिच करना है। तो ये स्टिच करने का मतलब क्या है, ये जो सर्कुलर जो हम लोग का बकरम पीस है उसके ऊपर कवर करने के लिए या तो हम लोग कट करते हैं या हम लोग इस वे से भी कर सकते हैं। तो अच्छा से फैब्रिक ऊपर कवर होके पेस्ट हो जाएगा, या तो नहीं तो छोटा छोटा पीस उसको कट करके आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। तो अभी स्टिच हो गया। अभी थोड़ा फैब्रिक ग्लू लगा लेते हैं। फैब्रिक ग्लू लगाने के बाद उसके ऊपर उसको पेस्ट कर लेंगे और साथ ही साथ इसको ये थ्रेड को थोड़ा पुल करेंगे। देखिए कितना अच्छा से कवर हो गया। उसके बाद थ्रेड को लॉक करके कट कर लेंगे। अभी जो वाइट एक और एक कॉटन फैब्रिक लिए थे उसका वन इंच विड्थ में ऐसे लंबा पीस काट के फिर मैं वन वन इंच का ऐसे छोटा छोटा पीस काट रही हूँ। मतलब वन इंच स्क्वायर का पीसेस, वन इंच साइज का स्क्वायर का पीसेस में काट रही हूँ। इसको देखिए ऐसे फोल्ड करना है, फिर साइड से ऐसे, फिर ऐसे करने से ये एक ट्रायंगुलर पीसेस हो जाएगा। और इस टाइप का पीसेस करके हम लोग को ये सर्कुलर पीसेस का पीछे साइड्स में स्टिच करना है। तो ये फोल्डिंग का तरीका थोड़ा अच्छा से देख लीजिए। ऐसे करके बहुत सारा पीसेस हम लोग को पीछे साइड जॉइंट करना है।
पूरा बॉर्डर में सर्कुलर फैब्रिक का जो बॉर्डर राउंड जो बॉर्डर है, बॉर्डर लाइन में उसको ऐसे अच्छा से हाथ से स्टिच करेंगे। और नेक्स्ट जो आएगा प्रीवियस का ऊपर में वो फैब्रिक रहेगा, सो that वो जो बाहर से पूरा पास पास और डिज़ाइन पूरा पास पास दिखेगा। देखिए अभी नेक्स्ट में डाल रही हूँ और इसका ऊपर में ऊपर में डालने से डिज़ाइन पूरा पास पास आएगा। और ये आप कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर लेके ये डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसे मैं पिंक फैब्रिक ली हूँ तो ऑफ वाइट फैब्रिक लेके कर रही हूँ ताकि ये डिज़ाइन बहुत अच्छा से दिखे, उसके ऊपर खिल के आए। देखिए इस टाइप का हम लोग को पूरा सर्कल करना है। ये हो गया है और पीछे साइड अच्छा से स्टिच हो गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, आप चाहे तो इस तरफ थोड़ा ग्लू भी लगा सकते हैं। ऐसे स्टिच हुआ है, कोई ज़रूरत नहीं है, बट ग्लू लगाने से और अच्छा से चिपक के रह जाएगा। उसके बाद हम लोग एक डिज़ाइन डालेंगे। तो मैं क्रोशिया का वाइट थ्रेड ली हूँ, थोड़ा बड़ा थोड़ा थिक वाला थ्रेड, जस्ट उसमें रनिंग स्टिच दो राउंड उसमें करूँगी। सिंपल सा स्टिच है। देखिए दो राउंड में कर ली। उसके बाद हम लोग उसमें एक डिज़ाइन करेंगे। देखिए दो मरून थ्रेड एक वाइट थ्रेड ली हूँ, करीब पाँच छः इंच का लेंथ है। ये तीनों को लेके हम लोग एक छोटा ब्रेडेड डोरी बनाएंगे। तो बीच में ऐसे उसको पहले नॉट लगा लेंगे। नॉट लगाने के बाद दो दो थ्रेड को पकड़ के ऐसे ब्रेड ब्रेडेड डोरी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं दो कलर का थ्रेड ली हूँ तो उसमें बहुत अच्छा से डिजाइन आता है। उसके बाद होने के बाद कट करके ग्लू लगा लेंगे और इसको अभी राउंड शेप में स्टिच करेंगे। देखिए, और इसको अभी थ्रेड के साथ एक राउंड शेप देंगे।
उसके बाद उसको पेंडेंट के ऊपर ऐसे चिपका देंगे ग्लू की हेल्प से। फिर उसका दोनों साइड पैरेट लगा लेंगे ऐसे, और पैरेट को यहाँ पर मैं स्टिच करूँगी। आप स्टिच कर सकते हो, ग्लू भी लगा सकते हो, लेकिन जब भी मुझे कुछ हैवी मतलब ऑब्जेक्ट लगाना रहता है fabric jewellery के ऊपर तो मैं ज़्यादातर स्टिच के साथ उसको सिक्योर करना चाहती हूँ, नहीं तो ग्लू में आ, निकल जाने का चांसेस रहता है। तो इसलिए उसको थोड़ा ज़्यादा सिक्योर करने के लिए मैं स्टिच करती हूँ उसके ऊपर। ऐसे ही दूसरा पैरेट आप उसका दूसरा साइड लगा लेंगे। ये बोहेमियन jewellery है, उसको अपना मर्जी से कुछ भी डाल के जैसे सुंदर लगेगा वैसे ही करके आप उसको डिजाइन कर सकते हैं। फिर उसका पीछे साइड उसको कवर कर लेंगे और एक पीस हम लोग दो बकरम के साथ बनाए थे, मैं बनाई थी, उसके साथ उसको कवर कर लेंगे बैक साइड। देखिए ये कंप्लीट हो गया पेंडेंट। उसमें अभी हम लोग क्या करेंगे, थ्रेड के साथ अभी डोरी जो बनाएंगे उसको हैंग करने के लिए उसमें थोड़ा मैं wooden beads डाल के थोड़ा डिजाइन करके डालूंगी। तो wooden beads के होल के अंदर इतना स्ट्रैंड्स डालने के लिए मैं प्लास्टिक जो बीडिंग वायर है उसका हेल्प ले रही हूँ। देखिए ये थ्रेड ऐसे जाएगा, एक थ्रेड लेफ्ट टू राइट आएगा और एक राइट टू लेफ्ट। और ये थ्रेड को अभी देखिए डालना मुश्किल रहेगा, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, प्लास्टिक वायर डाल के उसके अंदर जो बंच ऑफ थ्रेड्स है उसको डाल लेंगे और उसको ऐसे खींच लेंगे तो ऑटोमेटिक वो इस साइड आ जाएगा। ऐसे करके चार कलर का मैं बीड्स ली हूँ, चार कलर को ऐसे करके मैं डाल दूंगी।
देखिए चार डालने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। अभी जस्ट ऊपर में एक नॉट लगा लूँगी और नॉट के ऊपर बाकी जो जितना बचा हुआ थ्रेड है उसको मैं ट्विस्ट करके एक ट्विस्टेड डोरी बना लूँगी। और एक इस टाइप का इस साइड लगाएंगे और उसका ऊपर में डोरी को ट्विस्ट कर लेंगे। देखिए now it's ready to wear. Thank you friends for watching my video. Have a good day. Bye bye.